नमस्कार, हमारा नाम है समरीन और आपने देखना शुरू कर दिया है Live Cities. देखिए, BPSC TRE 3.0 की परीक्षा संपन्न हो चुकी है और आपको मालूम है कि अब बेसब्री के साथ परीक्षार्थियों को रिजल्ट का इंतजार है। लेकिन आपको बता दें कि अब इससे पहले बात हो रही है आंदोलन की, तो ऐसे में बड़ा सवाल उठता है कि आखिर आंदोलन की बात कर कौन रहा है और क्यों बात अब हो रही है आंदोलन की। तो आज हम इसी मुद्दे पर सीधी बातचीत करेंगे जाने माने शिक्षक Navin Sir से। सबसे पहले बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
जी धन्यवाद।
जी Navin Sir, सबसे पहले तो हम आपसे जानना चाहेंगे, खबर आपके कानों में भी गई होगी कि अब बात हो रही है आंदोलन की, तो हम आपसे जानना चाहेंगे कि आंदोलन की बात कर कौन रहा है और क्यों आंदोलन की बात हो रही है?
जैसे सबसे बड़ी बात है कि आंदोलन क्यों और इसकी ज़रूरत क्यों?
बिल्कुल जी, और कौन कर रहा है?
आप और आप इस चीज़ को देखे होंगे कि जब भी हम आपको इंटरव्यू दिए हैं या दूसरे चैनल को दिए हैं, BPSC TRE 3.0 के संदर्भ में हमेशा एक बात को हम सबसे पहले रखे हैं कि वन कैंडिडेट वन रिजल्ट, और इसके बाद वेरिफिकेशन प्रोसेस जो है उसमें बदलाव होना चाहिए, क्योंकि यही दो ऐसा कारण है जिस कारण से लगभग 25% सीट या उससे ज़्यादा ही हर बार वैकेंट रह जा रही है।
जी। हम्म, हम्म, हम्म। लगातार आप बोल रहे हैं। हम्म, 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 बिल्कुल। हम्म, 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 बिल्कुल, जी, जी।
टीआरई 1 में वैकेंट रह गई, 1,70,000 वैकेंसी में मात्र लाख वैकेंसी के समकक्ष कह सकते हैं, पूरी तरीके से भरा गया।
हम्म, हम्म,
वही स्थिति टीआरई 2 में भी देखा गया है और टीआरई 3 में भी सतासी हज़ार समथिंग वैकेंसी जो है, और उसमें यूं मानिए कि अगर ये दोनों चीज़ इंप्लीमेंट नहीं हुआ तो 25,000 प्लस वैकेंसी खाली रह जाएंगी और
हम्म, हम्म, हम्म। पच्चीस हजार प्लस वैकेंसी खाली रह जाएगी,
वैकेंसी खाली रह जाएंगी, क्योंकि अब मल्टीपल कैंडिडेट लगभग 1 लाख के करीब, थोड़ा सा कम या ज़्यादा मल्टीपल कैंडिडेट हैं, जो कि एक ही छात्र एक से अधिक पोस्ट के लिए भरे हैं।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म,
तो स्वाभाविक रूप से उसमें बहुत सारे ऐसे मेधावी छात्र हैं कि उनका 2 जगह फाइनल हो जाएगा, 3 जगह फाइनल हो जाएगा।
बिल्कुल, जी, जी, जी।
कुछ ऐसे छात्र हैं कि चारों जगह फाइनल हो सकता है, क्यों वो बीएड और डीएलएड दोनों कर रखे हैं।
हम्म, हम्म,
तो सवाल वैसा इसमें है कि जब आप ज्वाइन एक जगह करेंगे तो 3 सीट वैकेंट क्यों रह जाएगी?
बिल्कुल, हम्म, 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 बिल्कुल,
तो पहले तो BPSC को या जो, अ, शिक्षा विभाग या सामान्य प्रशासन विभाग जो भी इसके लिए उत्तरदायी है, उनको ये आश्वासन छात्रों को देना चाहिए कि जब हम 87,700 वैकेंसी हम निकाले हैं तो पूरी वैकेंसी को हम फिल करेंगे, और छात्र भी यही चाह रहे हैं।
हम्म, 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 बिल्कुल, बिल्कुल, हम्म, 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 हम्म।
तो इसके लिए आप
आज तो छात्र नेता दिलीप ने बड़ा वीडियो जारी किया है।
उसी बात पर हम आ रहे हैं, तो हम पहले इसके बेस पर हम चर्चा कर लें, हालांकि ये सारी बातें सारे छात्र जान रहे हैं।
जी, जी। हाँ, हाँ। हम्म,
तो सवाल ये उठता है कि अगर आप 50% वेटिंग का प्रावधान रखते, अगर आप ऊपर से नीचे की तरफ वेरिफिकेशन करते, डायरेक्ट सीट को लॉक करते चले जाते, तो निसंदेह आप पूरी सीट को भर पाते।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल, जी, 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 हम्म, हम्म, हम्म,
लेकिन अभी जो आपका प्रोसेस है इससे पूरी सीटें भरेंगी नहीं और खाली रह जाएंगी इतनी सारी सीटें।
हम्म, जी,
तो अब सवाल ये उठता है कि आज छात्र नेता दिलीप जी का एक वीडियो हम देख रहे थे कि 12 तारीख को साढ़े ग्यारह बजे BPSC ऑफिस के पास सभी शिक्षक अभ्यर्थी जो भी इस तरह की चाहत रखते हों, जिनको भी लगता है कि वन कैंडिडेट वन रिजल्ट होना चाहिए, वहाँ जमा हो और हम शांतिपूर्ण तरीके से BPSC से इस मैटर को लेकर के बात करेंगे या संबंधित निकाय से इस मैटर को लेकर के बात करेंगे।
हम्म, वीडियो जारी हुआ है जी। हम्म। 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 हम्म, हम्म। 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 बात करेंगे जी। हम्म, हम्म।
बात बिल्कुल वाजिब है कि आ, कोई ना कोई तो तरीका होना चाहिए और छात्र नेतृत्व कर रहे हैं दिलीप जी, तो इससे बेहतर और क्या हो सकता है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म।
इस लेकर के ये ऐसी मांग है, इस मांग पर तमाम छात्र या तमाम छात्र समूह जरूर इस पर सपोर्ट करेंगे, क्योंकि सब इस बात को चाह रहे हैं और ऐसा होना चाहिए निश्चित रूप से,
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म, हम्म। हम्म। ऐसा होना चाहिए और सब ये चाह रहे हैं।
निश्चित रूप से चाह रहे हैं।
लेकिन, लेकिन Naveen Sir, हम आपसे जानना चाहेंगे कि क्या आपको लगता है, वाकई में आपको लगता है कि आंदोलन से समस्या का समाधान हो सकता है?
सवाल ये उठता है कि अभी Bihar के संदर्भ में देखें तो आ, ऐसे डायरेक्ट कोई बात पता नहीं सरकार समझ नहीं पाती है।
जी। अच्छा।
दूसरा, कई तरह के माध्यम हो सकते हैं सरकार तक अपनी बातों को रखने का।
हम्म, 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 हम्म,
क्या आ, सरकार को ये बातें समझ में नहीं आ रही है कि जो प्रोसेस वो अपनाए हुए हैं, इस प्रोसेस से पूरी सीटें नहीं भरेंगी, उनको सब पता है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, जी, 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 हम्म।
लेकिन होता क्या है कि एक दबाव समूह, जैसे अगर छात्र अपनी बातों को समझाना चाह रहे हैं, अगर एक जगह उतने छात्र गैदर होते हैं, अगर शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बातों को रखते हैं, तो सरकार को भी समझ में आएगा कि आखिर ये छात्र इतनी संख्या में क्यों इस जगह जमा हुए हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म। क्यों जमा हुए हैं?
तो वो हमको लगता है कि ये जो भी हो रहा है एक अटेंशन के लिए हो रहा है, कि सरकार का ध्यान खींचने के लिए हो रहा है।
जी। हाँ, हाँ, हाँ। दबाव बनाने के लिए हो रहा है।
हाँ, सर, सरकार का ध्यान खींचने के लिए हो रहा है और गलत कुछ भी किन्हीं का सोच नहीं है, अच्छे सोच के लिए ही हो रहा है।
जी, जी, जी। हाँ, हाँ। हम्म।
आप कैसे अपनी बातों को रखेंगे?
हम्म, हम्म, हम्म।
आप इंडिविजुअल जाते हैं तो आपको BPSC ऑफिस घुसने भी नहीं दिया जाता है, इतना सारा चाक चौबंद व्यवस्था रहता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो कोई ना कोई माध्यम तो होना चाहिए अपनी बातों को वहां तक पहुंचाना चाहिए।
होना ही चाहिए। जी, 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 जी।
हाँ, आंदोलन पूरी तरीके से शांतिपूर्ण हो, उसमें किसी भी तरह की हिंसा का कोई जगह नहीं है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। कोई जगह नहीं है हिंसा के लिए, बिल्कुल जी।
अपनी बात को अच्छे से आप रखिए और आपके जो नेतृत्व करने वाले हैं निसंदेह मैच्योर पर्सन है, वो अच्छे से अपनी बात को रखेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म।
सिर्फ आपको दिखाना है कि हम आपके साथ हैं, और अगर इतना भी होता है तो हमको लगता है कि निश्चित रूप से छात्र की बातें मानी जाएगी,
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। अच्छा, आप कह रहे हैं कि अगर इतना भी होता है तो आपको लगता है कि फिर छात्रों की बातें मान ली जाएगी।
मान लिया जाएगा।
हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे Naveen Sir कि दिलीप ने जो वीडियो जारी किया है उसमें दो मांगे उन्होंने रखी है, ये वही दो मांगे हैं जो मुसलसल लगातार Naveen Sir भी उठा रहे हैं। आपने भी कहा था कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का प्रोसेस बदलना चाहिए, आप भी लगातार मांग कर रहे हैं कि वन कैंडिडेट वन रिजल्ट होना चाहिए। लेकिन अब हम आपसे पहली मांग की बात करेंगे। उन्होंने साफ-साफ कहा है कि रिजल्ट से पहले वेरिफिकेशन होना चाहिए। आपको लगता है कि इससे कुछ फर्क पड़ेगा, प्रभाव पड़ेगा?
लगता क्या है, यही बात तो हम हमेशा रखते आए हैं कि कोई इंडिया का वैसा एग्जाम नहीं होता है कि जहाँ का इस तरह का प्रोसेस होता है।
जी। हम्म हम्म
आप पहले सिर्फ डॉक्यूमेंट्स जमा ले लेते हैं, अपलोड करवा लिए, फिर कहते हैं उसको डाउनलोड कर लीजिए, वाटर मार्क आ जाएगा, उसके आधार पर आप ज्वाइन कर लीजिए।
हम्म हम्म
अब बाद में ज्वाइन करने के बाद फाइनल वेरिफिकेशन होगा, ऐसा होता है क्या?
हम्म हाँ जी।
आप बाद में जा करके अभी देखिए ना, हर डिस्ट्रिक्ट में टीआरई टू की टीआरई टू में ही आप देख लीजिए, हर डिस्ट्रिक्ट में 200, 300, 400 सीटें खाली हुई है।
इससे नुकसान हो रहा है। हाँ।
38 जिले हैं Bihar में, आप देख लीजिए ओवरऑल वो जोड़ लीजिए कितनी सीटें वैकेंट हुई।
आप जोड़ लीजिए, जोड़ लीजिए।
अगर ये पहले कर लिया जाता तो निश्चित रूप से ये अभ्यर्थी पहले ही बाहर हो चुके रहते और इसके बदले में ये जो सीटें वैकेंट होती दूसरे कोई ना कोई बच्चे उस पर ज्वाइन करते।
जी जी जी। हाँ हाँ हाँ। हम्म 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 हम्म।
तो ये तो सरासर नाइंसाफी है, सरासर ये गलत है, ये गलत है।
सरासर नाइंसाफी है, सरासर गलत है।
आप प्रोसेस में जो वाजिब प्रोसेस है, आप तो दो एग्जाम अभी हुए, टीआरई वन हुए, टीआरई टू में, अब तक तो BPSC को समझ में आ जाना चाहिए था कि इस प्रोसेस का क्या नुकसान है, क्या नुकसान है।
हाँ। हाँ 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 जी। हम्म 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 हम्म।
तो इसलिए कर एकदम समझ जाना चाहिए।
बिल्कुल, प्रोज एंड कॉन्स तो आपको समझ जाना चाहिए था। जी।
और अगर गलत है, ये प्रोसेस से बच्चे खुश नहीं हैं या सही मूल्यांकन नहीं हो पा रहा है, सही न्याय बच्चों को नहीं मिल पा रहा है, तो निश्चित रूप से इस प्रोसेस में बदलाव होना चाहिए।
हाँ। हम्म। नहीं हो पा रहा है जी। हम्म हम्म हम्म। अच्छा Navin Sir, एक बात समझ में नहीं आ रही है, समझ में ये नहीं, मुझे ही नहीं परीक्षार्थियों को भी अब ये बात समझ में नहीं आ रही है कि आखिर देर कहाँ हो रही है। ना अब तक आंसर की जारी हुआ है, ना अब तक ओएमआर शीट जारी हुआ है, चल क्या रहा है, हो क्या रहा है Navin Sir?
ये ये जवाब तो आयोग नहीं, नहीं, ये जवाब तो आयोग को देनी चाहिए।
परीक्षार्थी पूछ रहे हैं कहीं गड़बड़ी तो नहीं ना हो रही है?
क्यों न, क्योंकि आपने आदत लगा रखी है छात्रों को कि एग्जाम समाप्त हुआ उसी दिन आपने ओएमआर जारी कर दिया, आ, आंसर की जारी कर जारी कर दिया।
हाँ। जी। घर जाते जाते आंसर की जारी हो जाता था। जी।
तो स्वाभाविक है कि जो आप डेमो दिखा चुके हैं, छात्र तो एकदम चाहेंगे कि वैसा ही हो, लेकिन अभी आप देख लीजिए इतने दिन एग्जाम के हो गए हैं, एक्टिविटी पता नहीं चल पा रहा है कि वाजिब में चल क्या रहा है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी। हम्म। हम्म। बिल्कुल
इस बीच में बहुत सारे वैसे काम भी हुए जो नहीं होना चाहिए था।
नहीं होना चाहिए था।
छात्रों को लगातार फोन जा रहा था, उनका डेटा बताया जा रहा था, तो डेटा लीक हो गया, तो एक संदेह अभ्यर्थी के मन में होना स्वाभाविक है।
हम्म। BPSC शिक्षक भर्ती का डेटा लीक हो गया। जी। मन में स्वाभाविक है जी।
तो इसे लेकर के हमको लगता है कि आयोग को निष्पक्षतापूर्वक ये जो भी संदेह
हम्म। आपने अब तक एक नोटिस भी नहीं जारी की है।
जो भी संदेह छात्रों के मन में उत्पन्न हो रहा है तो इसका जवाब देना चाहिए कि इस कारण से हमारा विलंब हो रहा है, ये ये मे बी की रिजर्वेशन प्रोसेस में जो बदलाव हुआ है उसके कारण हो, जो भी कारण है आप बताइए छात्रों को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के थ्रू, और बताइए कि संभावित इतने तारीख तक में हम आपका ओएमआर जारी कर देंगे, इतने तारीख तक में हम रिजल्ट आपका बना देंगे, जो भी प्रोसेस है।
जी जी जी। देना चाहिए। हाँ। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल जी।
क्योंकि इससे पहले वाले चेयरमैन सर भी ये करते रहे हैं, एक डेट फिक्स करते रहे।
हम्म हम्म हम्म।
अगर उसमें फिर थोड़ा आगे या पीछे होता है तो फिर उसका एक, एक तो ट्वीट आपको करना है, उसके माध्यम से आपको सूचना देते रहिए।
हम्म। बस बिल्कुल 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 जी।
छात्र हमेशा, ऐसा नहीं है कि छात्र नहीं समझते हैं, मे भी कि कुछ आपको आंतरिक परेशानी होगी, छात्र इस बात को समझेंगे, लेकिन कम से कम विधिवत ये सूचना तो आप दीजिए।
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल, बिल्कुल।
छात्र पेशो पेश में है।
जी, जी, जी। हम्म।
अभी वैसे छात्र रिजल्ट का लगातार वेट कर रहे हैं जिनको लगता है कि हमारा एग्जाम अच्छा गया है या किसी कारण से एक नंबर दो नंबर से हो सकता है हमारा नहीं हो या हो जाए, उनको आगे पढ़ने में मन नहीं लग रहा है, तैयारी करने में मन नहीं लग रहा है, उनको तो राहत महसूस होगी।
हम्म। अच्छा गया है, जी। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल, जी, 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 जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अच्छा, हम आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि मेरा आपसे आखिरी सवाल होगा, बीते दिनों भी हमने आपसे बातचीत की थी और आपने ऑन कैमरा कहा था Navin Sir कि हम लोग की एक बैठक होने वाली है, तमाम कोचिंग इंस्टीट्यूट्स के शिक्षकों की एक बैठक होने वाली है BPSC TRE 3.0 के रिजल्ट से पहले। बैठक हुई, क्या कुछ निकल के आया उस बैठक में?
नहीं नहीं, बैठक नहीं हो पाई है, नहीं हो पाई है, उसके बहुत सारे कारण हैं और सभी छात्र भी समझते हैं इस कारण को कि एकजुट करना थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल हो रहा है।
नहीं हाँ। जी, जी, जी। मुश्किल हो रहा है, मुश्किल हो रहा है।
तो इंडिविजुअल अगर ठीक है, आप एकजुट नहीं कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
आज मान लीजिए छात्रों का नेतृत्व दिलीप जी कर रहे हैं, कम से कम उनका सपोर्ट आप कर दीजिए, बातें वही हो जाएगी, उनका सपोर्ट कर दीजिए।
हम्म, हम्म। उनका सपोर्ट कर दीजिए, बिल्कुल, बिल्कुल। जी, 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 जी।
तो जो भी वाजिब काम है, छात्र हित में काम है, चूँकि छात्रों की आवाज़ आपको बनना ही चाहिए, चूँकि हमेशा से छात्रों को आप गाइड लाइन देते रहे हैं, अच्छी शिक्षा देते रहे हैं, उसी के बल पे छात्र लगातार रिजल्ट लेते रहे, तो ये भी आपका कर्तव्य बनता है।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 जी, जी। हम्म। ये भी आपका कर्तव्य बनता है। देखिए, मैंने जिक्र किया बैठक की और खबर ऐसे ऐसे आ रही है कि BPSC की भी एक बैठक शिक्षा विभाग के साथ होने जा रही है। क्या कुछ अपडेट है उस मामले में?
उसके बारे में अभी संभवतः कोई अपडेट नहीं है, अपडेट होगी तो आपको पता चलेगी।
जी, जी। हम्म।
और इस तरह की बैठक होनी चाहिए, होनी चाहिए।
होनी चाहिए बैठक।
शिक्षा विभाग और BPSC मिलकर जितनी जल्दी होंगे, जितनी जल्दी हो इस समस्या का समाधान निकालें।
जी। हाँ। हम्म, हम्म।
आप ओएमआर जारी कीजिए, आंसर की जारी कीजिए, रिजल्ट का प्रोसेस आप जितनी फास्ट हो कीजिए।
आंसर की जारी कीजिए। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
इस ये छात्र हित में आपको ऐसा जल्दी से जल्दी करना चाहिए।
जल्दी से जल्दी छात्रों के हितों में आपको ऐसा करना चाहिए। तो अब देखना होगा कि आगे आगे क्या कुछ होता है, क्या कुछ होता है बैठक में, इस पर भी हमारी निगाहें टिकी रहेंगी। तो फिर ये पूरी बातचीत आपको कैसी लगी है कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा। तो ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा और देखते रहिएगा Live Cities. बहुत शुक्रिया।